जय माता दी मित्रो आपके अपने यूट्यूब चैनल भक्तिरस पर आपका स्वागत है, माता रानी आप सभी पर अपनी कृपा ग्रिष्टी बनाए रखें। मित्रो नवरात्री के छटे दिन दुर्गा सप्षती के एक अध्याए अर्थात अध्याए 11 का पार्ट किया जाता है, जिसमें माता कात्याईनी देवी की स्तुती की गई है। दोस्तों पूर्व की तरह इस वीडियो में भी हमने संपूर्ण पार्ट के फोटो लगाए हैं, जिससे आप सभी कथा सुनने के साथ साथ स्वयम पार्ट भी कर सकें। दोस्तों आप से निवेधन है कि वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, इसी आशा के साथ पाठ आरंब करते हैं। महर्शी मेधा कहते हैं, दैत्य के मारे जाने पर इंद्रादी देवता अगनी को आगे करके कात्याइनी देवी की स्तुती करने लगे, उस समय अभीष्ट की प्राप्ती के कारण उनके मुख खिले हुए थे। देवताओं ने कहा है शरनागतों के दुख दूर करने वाली देवी, तुम प्रसन हो, ही संपूर्ण जगत की माता, तुम प्रसन हो, विश्विश्वरी, तुम विश्व की रक्षा करो क्योंकि तुम इस चर और अचर की इश्वरी हो, ही देवी तुम संपूर्ण जगत की आधार रूप हो, क्योंकि तुम प्रित्वी रूप में भी स्थित हो और अत्यंत पराक्रम वाली देवी हो, तुम विश्णु की शक्ती हो और विश्व की बीज पर्ममाया हो और तुमने ही इस संपूर्ण जगत को मोहित कर रखा है। तुम्हारे प्रसन होने पर ही यह प्रित्वी मोक्ष को प्राप्थ होती है। हे देवी, संपूर्ण विद्याएं तुम्हारे ही भिन-भिन स्वरूप है। इस जगत में जितनी स्त्रियां हैं वो सब तुम्हारी ही मूर्तियां है। एक मात्र तुमने ही इस जगत को वयाप् कर रखा है तुम्हारी स्तुती किस प्रकार हो सकती है क्योंकि तुम परम बुद्धी रूप हो और संपूर्ण प्राणी रूप स्वर्ग और मुक्ती देने वाली हो अतह इसी रूप में तुम्हारी स्तुती की गई है तुम्हारी स्तुती के लिए इससे बढ़कर और क्या य उक्तियां हो सकती हैं, संपूर्ण जनों के हृदय में बुद्धि रूप होकर निवास करने वाली, स्वर्ग तथा मोक्ष प्रदान करने वाली है नारायनी देवी, तुमको नमस्कार है, कलाकाश्था आदी रूप से अवस्थाओं को परिवर्तन, कि ओर ले जाने वाली नागत वत्सला, तीन नेत्रों वाली गौरी तुमको नमस्कार है, स्रिष्टी, स्थिती तथा सनहार की शक्तिभूता, सनातनी देवी, गुनों का आधार तथा सर्व सुखमई नारायनी तुमको नमस्कार है, कि शरन में आये हुए शरनागतों दीम दुखियों की रक्षा में तत पर संपूर्ण पीराओं के हरने वाली है नारायनी, तुम जुते हुए विमान पर बैठती हो तथा कुष से अभिमंतरत जल छिरकती रहती हो, तुम्हें नमस्कार है, महेश्वरी रूप से त्रिशूल, चंद्रमा और सर्पों को धारन करने वाली है महा व्रिशब वाहन वाली नारायनी, तुम्हें नमस्कार है, मोरों तथा कुपकुटों से घिरी रहने वाली महा शक्ती को धारन करने वाली है कौमाई रूप धारिनी, निश्पाप नारायनी, तुम्हें नमस्कार है, ही शंथ, चक्र, गदा और शानक धनुष रूप आयुधों को धार दांतों पर प्रित्वी धारन करने वाली वराह रूपिनी कल्यानमई नारायनी तुम्हें नमसकार है। देत्यों के महामद को नष्ट करने वाली गोर रूप वाली मुंदमाला से विभूशित मुंदमर्दिनी चामुंदा रूपा नारायनी तुम्हें नमसकार है। हे लक्ष्मी, लज्जा, महाविद्या, श्रद्धा, पुष्टी, स्वधा, द्रुवा, महारात्री तथा महाविद्यारूपा नारायनी तुम्हें नमसकार है। हे मेघा, सरस्वती, सर्वोत क्रिष्ट, एश्वर्य रूपिनी, पार्वती, महाकाली, नियंता तथा इशारूपिनी नारायनी तुम्हें नमसकार है। हे सर्वस्वरूप सवेर्श्वरी, सर्वशक्ती युक्त देवी, हमारी भय से रक्षा करो, तुम्हें नमसकार है। हे कात्याईनी, तीनों नेत्रों से भूशित ये तेरा सौम्य मूख सब तरह के दिरों से हमारी रक्षा करे, तुम्हें नमसकार है। हे भद्राकाली, ज्वालाओं के समान भयनकर, अती उग्रा एवं संपूर्ण असुरों को नश्ट करने वाला तुम्हारा तुरिशूल हमें भयों से बचावे, तुमको नमस्कार है। ही देवी, जो अपने शब्द से इस जगत को पूरित करके दैत्यों के तेज को नश्ट करता है, वो आपका घंटा इस प्रकार हमारी रक्षा करें, जैसे कि माता अपने पुत्रों की रक्षा करती है। ही चंडिके, असुरों की रक्ष और चर्वी से चर्चित जो आपकी तलवार है, वो हमारा मंगल करें। हम तुमको नमस्कार करते हैं, ही देवी, तुम जब प्रसन होती हो तो संपूर्ण रोगों को नश्ट कर देती हो और जब रुष्ट हो जाती हो तो संपूर्ण रहे देने योग्या हो जाते हैं। अनेक रूपों से बहुत प्रकार की मूर्तियों को धारन करके इन धर्मद्रों ही असुरों का तुमने सनहार किया है, वो तुम्हारे सिवा और कौन कर सकता था। चतुर्दश, विद्याएं, शत्षास्त्र और चारों वेद तुम्हारे की वर्नन है, और जहां राक्षस, विशैले सर्प शत्रुगन है, वहां और समुद्र के बीच में भी तुम साथ रहकर इस विश्व की रक्षा करती हो। हे विश्विश्वरी, तुम विश्व का पालन करने वाली विश्वरूपा हो, इसलिए संपूर्ण विश्व को धार करती हो। इसलिए ब्रह्मा, विश्वरू, महेश को भी वंदनिया हो, जो भक्ती पूर्वक तुमको नमस्कार करते हैं, वो विश्व को आश्रय देने वाले बन जाते हैं। ही देवी, तुम प्रसन हो और असुरों को मार कर जिस प्रकार हमारी रक्षा की है, ऐसे ही हमारे शत्रूओं से सदा हमारी रक्षा करती रहो, संपूर्ण जगत के पाप नश्ट कर दो और पापों तथा उनके फल स्वरूप होने वाली महामारी आदी बड़े बड़े उपद्रवों को शीग रही दूर कर दो, विश्व की पीरा दूर करने वाली देवी, शरण में पर प्रसन हो, त्रिलोक निवासियों की पूजनिय परमेश्वरी हम लोगों को वर्दान दो, देवी ने कहा है देवताओं, मैं तुमको वर देने के लिए तैयार हूँ, आपकी जैसी इच्छा हो, वैसा वर मांगलो मैं तुमको दूनगी, देवताओं ने कहा है सरवेश् त्रिलोकी की निवासियों की समस्त पीराओं को तुम इसी प्रकार हरती रहो और हमारे शत्रूओं को इसी प्रकार नश्ट करती रहो, देवी ने कहा वैवस्वत मनवंतर के 28 युग में दो और महा असुर शूम्ग और निशूम्ग उत्पन होंगे, उस समय में नंद गोप के घर में यशोदा के गर्ब से उत्पन होकर विंध्या चल परवत पर शूम्ग और निशूम्ग का सनहार करूगी, फिर अत्यंत भान्यकर रूप से प्रित्वी पर अवतीर्न वैप्रचिती नामक दानवों का नाश करूँगी, उन भयनकर महा असुरों का भक्षन करते सम मेरे दंत अनार के पुष्प के समान लाल होगे, इसके पश्चात स्वर्ग में देवता और प्रित्वी पर मनुश्य मेरी स्तुती करते हुए मुझे रक्त दंतिका कहेंगे, फिर जब सौ वर्षों तक वर्षा न होगी तो मैं रिशियों के स्तुती करने पर आयोनेज नाम द्वारा सब प्राणियों का पालन करूंगी, और तब इस प्रित्वी पर शाकंभरी के नाम से विख्यात होँगी और इसी अफ्तार में मैं दुर्ग नामक महा असुर का वध करूंगी, और इससे मैं दुर्गा देवी के नाम से प्रसिध होँगी, इसके पश्चात जब म मैं भयानक रूप धारन करके हिमालय निवासी रिश्यों महा रिश्यों की रक्षा करूंगी, तब भीमा देवी के नाम से मेरी ख्याती होगी, और जब फिर अरुन नामक असुर तीनों लोकों को पीरित करेगा, तब मैं असंख्य ब्रुमरों का रूप धारन करके उस महा देत्य का वद करूंगी, तब स्वर, गह में देवता और मृत्यू लोक में मनुश्य मेरी स्तुती करते हुए मुझे भरामरी नाम से पुकारेंगे, इस प्रकार जब जब प्रित्वी राक्षसों से पीरेत होगी, तब, तब मैं अफ्तरित होकर शत्रूओं का नाश करूं जय मतादी